आनिमल्स इन दे पार्ट ओफ हुमन लाइफ तेर चिल्डरन अब इंसान की जिंदेगी में हमारे लिए आनिमल्स कितने जरूरी हैं इसके बारे में हमें एक लेख लिखना है उस समय इनसान आनिमल्स को ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ करते थे चाते चाते इनसान में टेक्नोलोजी डेवलाप होने की वज़े से मोटर वेहिकल्स इस्तमाल में आ गए अब इनसान की जिन्दगी का हिस्सा बन चुके हैं बट इतना होने पर भी आज भी इनसान जानवरों की मदद लेते आ रहे हैं हाथी, घोडा, ओंट आज भी हमारे काम आ रहे हैं आज भी चंगलों में कटे हुए बड़े-बड़े पेड़ों को लौरी में चड़ाने के लिए हाथी होते हैं दस लोगों से जो काम नहीं होता है, एक हाथी वो काम आसानी से कर लेता है क्यों आपू, सही कह रहे हूं ना? येस मिस ऐसे बहुत से कामों में यूस आने वाले जानवरों को वही इंसान बड़ी बेरहमी से हत्या करके उनकी चीजों का बिजनेस कर रहा है अब कोई भी चानल देख लो, कोई भी पेपर देख लो, आजकल जानवरों की हत्या की खबरे बहुत ज्यादा पढ़ने को मिलती है At the same time, हम सभी को भी उनकी रक्षा करने के लिए ready होना होगा पेड काटना बंद करना होगा Environment को कैसे बचाते हैं? उसी तरह wild animals को बचाने के लिए भी हमें लड़ना होगा Today's topic on save wild animals is over Is बच्चे का नाम अपूरवा है पर सभी इस बच्चे को प्यार से अपू बलाते हैं और इस बच्चे को हाथियों से बहुत प्यार है हमेशा बिजी रहने वाले इस बच्चे के माबाप इस बच्चे को कभी असली हाथी नहीं दिखा पाए तो क्या अपू का ये सपना पूरा होगा? आईए खुद देखते हैं. हाथी सच में नहीं आया? ये सारा सपना था. हलो? मम्मी डाड़ी घर पर नहीं है. थोड़ी देर बात फोन कीजिये. अरे, अरे अपू? अरे बेटा, मैं हूँ तुम्हारा मामा. मैं सिंगापॉर्ण से फोन कर रहा हूँ. हाई मामा जी. मैं अपसे बात नहीं करूँगा जा. अरे बेटा, मुझसे नाराज क्यो हो? आखिर मैंने क्या किया? बता दूँ क्या? जाने से पहले क्या कहा था? मुझे याद नहीं आरा, बेटा. हाथी चाहिए ले आओगे बोला था ना? ओ, सॉरी अपू. इस बार जब मैं आऊंगा, तो तुमारे लिए हाथी जरूर लेके आऊंगा. ओके बेटा? प्रॉमिस? प्रॉमिस? ओके मामा जी, थैंक्स. अच्छा, मैं आ रहा हूँ ये मम्मी को बता देना. मैं तुम से बाद में आराम से बात करता हूँ. थैंक्यू, बाइ. बाइ. मामा जी आएंगे, हाथी ले आएंगे. मामा जी आएंगे, हाथी ले आएंगे. मामा जी आएंगे क्या बात है अफूर सुबह सुबह हाथी का नाम इतने जोरों से क्यों ले रहे हो मामा जी हाथी लाने वाले है फोन पे कहा तुम्हारे मामा तो पागल है तुम जाकर ब्रेस चेंज करके तूद पी करा जाओ ओके मामी किरन रात की पाटी बहुत शांदार थी ना जी मुझे भी पाटी बहुत अच्छी लगी मामी मुझे नहला दो ना तुम्हें अभी ना आना है मुझे औरजेंट काम है ऑफिस के सेमिनार के लिए प्रिपेर होना है अपने डाडी से पूछो डाडी मुझे नहला दो ना रुको बेटा शेयर मार्केट के डिटेल्स देख रहा हो आप दोनों से मुझे कोई उमीद नहीं है काकी काहिए मैम साब काकी आरे मैम साब इसे अंदर ले जाकर नहला दो जरा तुम्हारे हाथों से नहाना चाहता था तुमने उसका दिली जाएगा मुझे बहुत सारा काम है वैसे बताना भूल गई आज वेनू इंडिया आने वाला है एरपोर्ट जाकर उसे रिसीव कर लीजेगा नो नो मैं नहीं जा सकता आज मेरी टेंडर मीटिंग है तुम ही चली जाओ ना मैं क्या बेकार में बैठी हो इवन आम उसे बिज तुम जल्दी से रेडी हो जाओगी तो तुम्हें ओफिस में ड्रॉप करके मैं अपने काम पे चला जाओँगा इसका नाम है सिद्धु ये इस कॉलोनी का सबसे बिगड़ा हुआ लड़का है ऐसा लगता है इस बच्चे का जनम किसी फिल्मी स्टूडियो में हुआ होगा इसलिए ये इतना नोटंगी बाज है ये छोटा सा लड़का अपने आपको गबर सिंग समझता है और हमारे हीरो अप्पू को हमेशा परिशान करता रहता है हमारे अप्पू को हाथी पसंद है इसे डॉग्स के बच्चे पसंद है इसके डॉग्स के बारे में इससे ची तारीफ और कोई नहीं कर सकता सुदी देख लीजे प्रेंड्स मेरा पपी कितना प्यारा है जानते हो नहीं जानती सिदो तुने कभी देखा नहीं ना परसो तुम तुमारी मम्मी के साथ हमारे घर आई थी तब शायद तुम देखना भूल गई जी हाँ नेक्स टैम तुम आओगी तो मैं तुम्हें हमारा पपी दिखाऊंगा अगली बार आऊँगी तो उसकी दुम पकड़ कर खीचूंगी आँ दुम से याद आया पिछले साल के डॉक शो में उसे फॉस्स प्राइज मिला था तुम सेच कह रहे हो मेरे पपी के स्टेज पे आते ही बाकी सारे डॉक्स ने अपना दुम दबा लिया था हां क्या तुम्हें लगता है यह सच बोल रहा है यह सच बोल रहा है तुम्हें जूट बोल रहा हूं क्या दुम तेड़े होते हैं लेकिन उन डॉक्स के दुम जादा ही तेड़े थे सीदू तू बहुत जूट बोलता है, यार. हाँ, हाँ, ये तो हमेशा जूटी कहानिया सुनाता है. इसे क्यों बात कर रहे हो, चलो, चलते हैं यहांसे. हाँ, चलो, निकलो यहांसे. बाई, मैं स्कूल जा रहा हूं. अरे बाबा, तुम स्कूल जा रहे हो? रास्ते में संबल कर जाना बाहर बहुत सारे कुट्टे हैं फुत्तों का टेंशन कॉल लेता है आंटी जब मेरा हाथी आएगा ना तो सारे कुट्टे दुम दबा कर भाग जाएंगे ओके बाई मुझसे कह रहा है कि हाथी लाएगा पागल लड़का हाथी इतना बड़ा होता है कि उसे ढखना मुश्किल हो जाएगा मेरी बात याद रखना ऐसा कभी नहीं होगा कहता है कि मैं हाथी जैसी हूँ कितना पागल लड़का लेगी मेरा हाथी बहुत बड़ा है वो चाहे तो कुछ भी कर सकता है जादा हीरो मत बनो अप्पू पहले यहाँ हाथी ला कर तो दिखाओ बाद में ये सारी बाते करना दूँ अप्पू तु हाथी नहीं लाया है न इसलिए बहुत उड़ रहा है तु हाथी ला कर इसके सामने खड़ा कर दे ले आऊंगा यार एक दिन बेट करो तेरे चपल से मार खाले ओ सॉरी तीरे जूटा से मार खाले तुम जूटे खाओगे यह मैं जूटा खाओगा क्लास में पता चलेगा चलो यार क्लास चलते है इससे कौन बाथ करेगा जाओ आज तुमारी खैर नहीं अरे अप़ू और उसके फ्रेंड्स को तो दूबे सर के हाँ तो मार खिलाना होगा यार। वैसे ही दूबे सर का बीपी हाई रहता है। गुस्सा आने पर क्लास खतम होने तक नील डाउन करवाते हैं। आखिर तुम करने क्या वाले हो। मैं अब कुछ नहीं करने वाला हूँ। जो करना था मैंने कर दिया। तुने ऐसा क्या कर दिया, मुझे भी बता। वेट, वेट एंड सी। ओ हमारे दूबे सर आ गए। बॉड मॉर्निंग चिल्डरेंस। बॉड मॉर्निंग चिल्डरेंस। अल उफ यू प्लीज बी सीटेट। आज हम दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होने वाले प्रदेशों के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। आल आफ यू, लुक एट दिस मैप। सर ने तो मैप खोला है। तेरे दिमाग में कौन सा मैप चल रहा है पता नहीं। लुक यह, इस चेरापुंजी के प्रदेश में ही ज्यादा तर बारिश हमिशा होती ही रहती है। इस प्रयांद के लोगों का जन जीवन वो यहां के मौसम के अनुसार ही बिताते हैं। सर। क्या सिद्दू, एनी डाउट। कल अपने वर्ल्ड मैप ड्रॉ करके ले आने को कहा था ना सर। आप नहीं देखेंगे। ओ, देखता हूं सिद्दू, तुम बैठ जाओ। अच्छा तो तेरा आइडिया यह है क्या। हाँ, तो सभी उस मैप को दिखाईए। हा वेरी गूड। जलो सिद्दू अपना मैप दिखाओ, हाँ, दिखाता हूं सर्र अरे मैप तो देखी नहीं रहा है। क्या हुआ वर्क नहीं किया। क्या और रीकिन मैप मिल लहीँ रहा। अधर देख धने चूट। भी बोल रहा है। होमवर्क नहीं किया तो पणिश्मेंट जानते हो ना गोएंड निल डाउन वे सालेंस अगें लूक अड़ दिस मैप पप्पो को मार खिलाने के चकर में तूने क्यों मार खाई यार मैंने उनके बैक से सारे मैप निकाल दिये थे यार लेकिन आग कैसे गए मेरी वज़े से आ गए अरे सिद्धू का मैप कैसे निकाला यार उनका प्लान मैंने सुन लिया था यार मैंने जब वो लोग पानी पीने गए थे तब सिद्धू को मैप बैग से निकालते में देख लिया था उसके बाद मैंने उसके बैग से सारे मैप निकाल कर अपने बैग में रख लिये थी जब लासू औरे, उसको मस्त मलगाचकाया उसको यही होगा न? ठी कैंगी क्यों कर रहे हो तुम्हें डिस्मिस कर दूगा अरे बाबा, ऐसा काम बिल्कुल मत करना आप जैसा बोलेंगे मैं वैसा ही करूँ तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं, कल से मेरे सारे काम मेरा फ्रेंड करेगा फ्रेंड? कौन है बाबा? जिसे मैं नहीं जानती हूँ मेरा प्यारा हाथी, थोड़ी देर में आ जाएगा ना हाथी, वो हाथी यहाएगा, अगर वो आएगा तो पूरा घर बेहाल हो जाएगा क्यों होगा? कमाल करते हो बाबा, हाथी इतना बड़ा होता है, मोता होता है उसके वजन से घर जमीन में घुच जाएगा ना आप अंस्कू रहे हैं बाबा तुम्हारे चलने से घर जमीन में नहीं घुचा ना आप ऐसे नसेंगे तो मैं बात नहीं करूँगी तेके कंगी करो, वो देखो, बातो बातो में मेरा हाथी भी आ गया हाई, मामा जी, हाई अपू, हाव अई यू, फाइन मेरा हाथी कहा है तुमसे प्रॉमिस किया था, तो हाथी क्यों नहीं लाऊंगा पर कहा है ट्रक में आ रहा है क्या मेरा हाथी प्लीज, बताओ ना मामा जी जो तुमने मंगाया था, उसके लिए ट्रक की जरुद है क्या हाँ, लेके आया हूँ, साथ ही लेके आया हूँ योर टेलिंग लाइज मामा जी, आप मेरे ले कुछ नहीं लाए, जाओ अरे बाबा सर में दर्द कर दिया, बेटा अभी अभी तो आया हूँ इतनी दूर से तुमारे ममी डैड़ी भी घर पे नहीं हो तुम परिशान कर रहे हो, काकी ज़रा एगास पानी लेओ छीक है साब ये ले अपू तेरा हाथी आप ये स्टाच्य एलिफेंट लाए हो, जाओ अरे, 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 अपू, अपू अपू, अपू, अपू मैं आपसे बात नहीं करूँगा, जाओ मामा जी ये तो मुझसे नाराज हो गया अपू पता नहीं कैसे मनाऊंगा इसे साब जी, लेजिए पानी पीजिए अरे, बापरे, लगता है बाबा को बहुत गुसा आ गया है अपू बाबा को हाती से बहुत प्यार है, हमेचा उसी के बारे में बाते करते हैं अप भाया, तुम कब आए? अभी अभी आया सौरी भाया, मैं एइपोर्ट नहीं आ सकी मेरा सेमिनार चल रहा था जाना ज़रूरी था काम होते ही, इंक्वाइरी की मैंने कह रहे थे कि फ्लाइट आ चुकी है इसलिए तुम से मिलने जल्दी से घर आ गई अपू का है? उस कमरे में बैटा हुआ है साब कमरे में क्यों गया? इस समय तो वो सोता नहीं है क्यों तब यह ठीक है न उसकी? वो एक्चुली बात क्या है? उसने मुझसे हाथी लाने को कहा था तुम भूल गए? इसलिए वो नराज हो गया है मैं भूला नहीं बाबा ने नकली हाथी को देखकर गुस आओकर फैक दिया सब पसंद नहीं आया क्या? बात पसंद की है ही नहीं उसे स्टैशु वाला नहीं असली हाथी चाहिए वो पागल है अच्छा हुआ जो उसने शेर नहीं मागा मैं उसे समझा दूँगी अब यह कूपर ले जाए आओ बेनू तुम लगेज लेकिया हूँ अप्पू? अप्पू? दोर खोलो पीज ओपन दूर बेटा ममी कुछ कह रही है खाना खाने आजाओ मैं नहीं खाऊंगा मुझे भूख नहीं है मैं तुमारे लिए आइस क्रिम राही हूँ मुझे पसंद नहीं है अच्छा क्या चाहिए तुम्हें तुम नहीं दोगी नहीं बेटा क्या चाहिए तुम्हें पताओ मैं मिंटो में लेकर आऊंगी प्रामिस प्रामिस तुम मुझे हाती चाहिए अप्पू क्या है ये सब मैडनिस बहार आओ मुझे हाती दोगे तब ही याओंगा अच्छा ठीक है पहले तुम बहार आओ सच मुझ दोगी ना हाँ मैं सच कह रही हूँ क्या है आपको ये सब मुझे फिर से मीटिंग में जाना है इतना टेंशन क्यों दे रहो मुझे नहीं तो आप हाती नहीं दिलाओगी अच्छा ठीक है पहले तुम बाहर आओ ठीक है आ आ रहा हूँ चलो खाना खाते हैं सर्फ हाती है न दिला दूंगी मामा जी वाला हाती नहीं चाहिए ठीक है असली वाला दिला दूंगी वो देखा अप्पू अरे वो ऐसे चल के क्यों आ रहा है आथी पर बैट कि आना चाहिए आप लगता है मामा जी लेकर नहीं आया लाते हैं कुछ ने कुछ लेकर जाते हैं पर लाते ही कुछ नहीं तेरे मामा जी पर ऐसे ही है धी-धी-धी कहकर मेरी मामी को डोपी पहन Krp यद्यको बिनना बरता वह यसान कि लहतीं यह जी काम नहीं करते। गाम छोड़ी हॉगा अरे चुपो जाओ यार अप्पू के मामा जी असे नहीं है जेंटलमेन है सिंगापूर में उनका बड़ा बिजनस है पता है यह रहे अप्पू तेरा हाथी का है तो यहां हाथी पर आएगा सोचके वेलकम करने के लिए इस सब को यहां खड़ा किया मैंने क्यों रहे तेरे मामा जी नहीं आए लगता है नहीं आए जड़ूर आएंगे भाईया बताईए भाईया यह क्या बताएगा इसके मामा ने इसे बेवकूफ बनाया मेरा पपी देखना है तो मेरे घर आकर देख लो हाथी का तो क्या करेगा मेरे मामा जी नहीं दिलाए तो क्या हुआ मेरी मम्मी दिलाएगी हाथी और शे उन्हें क्या टॉइ शॉप में मिलने वाला खिलोना समझ रहा है तू खरीदने के बात देखते हैं ए यह क्यों अप्व को परिशान कर रहा है इसे बात ही क्यों कर रहा है चल चलते हैं गुद मॉर्णिंग चिल्रेंग प्लीज बी सीटेट एट एट यह सब ने होंबग किया है ना किया है मिस अप्व तूम ऐसे क्यों बैठे हो होंबग नहीं किया उसे हाथी चाहिए है सिद्धू सच केराय रहा है क्या हा मिस सी इसकी मामा हाथी हmeal राने करके नहीं लाई इसलिए परिशान है इतनी छोड़ी सी बात के लिए परेशान होते हैं क्या हाथी को देखना इतना भी मुश्किल नहीं है हाथी तुम्हें इतने पसंद है दुनिया में बहुत सारे जानवर है पर खास करके तुम्हें हाथी ही क्यों पसंद है मेरे बचपन में हाँ क्या हुआ था बचपन में ऐसा हुआ कि मेरे बचपन में क्या है अपू बचपन में बचपन में कहकर सस्पेंस क्रियेट कर रहे हो तुम डेली सीरियस देखते हो क्या जी नहीं मिस मेरे बचपन से ही हाथी ना मुझे बहुत जादा पसंद है अच्छा है अच्छा है बोलो बोलो इस रियली इंट्रेस्टिंग जी हा मिस मैंने इसके उपर बहुत स्टडी की है हाथी की बार में क्या-क्या जानते हो बताओ तुम्हारे फ्रेंज भी सुनेंगे इतना मोटा शरीर वाला हाथी वेजीजेरियन होता है नौन विज नहीं खाता जुन के एक हाथी को बंदी बनाया तो उसके आजाद होने तक दूसरे हाथी नहीं सोते बस रोते रहते हैं तुम्हारे पास हाथी के बारे में अच्छी इंफिमेशन है इसी तरह पढ़ाई में भी आगे होना नाव लेट इस कम तु दे पॉइंट अप्व की तरह तुम मेंसे कुछ लोगों को बंदनों को देखने की शेरों को देखने की बहुत ही ज्यादा उच्जूखता होगी इसलिए आप सब को नेक्स सांदे जूपार्क ले जाने वाली हूं मैं ठीक है ना अप्व के हाथी का नाम क्या है पता है अप्व तुमने हमें जो इन्फिमेशन दी उसे मैं बहुत खुश हूं यह लो यह तुम्हारे लिए गिफ्ट है थैंक यू मिस मिस तो तेरे हाथी के चकर में होमवक देखना भूली गई मुझे बचा लिया याद अरे अप्व तुझे तो कॉसली पैन गिफ्ट में मिली गया इस पैन को मेरे मम्मी डैडी को दिखाऊंगा देख या शुरेस यह तो ऐसे खुश हो रहा है जैसे कि इसने वर्ल कप जीत लिया हो अरे विशे मुझे गिफ्ट दिया इसलिए यह जल रहा है जलने के मुझे कोगी जरूरत नहीं है ऐसे ऐसे पिंट तो मैं कितने सारे खरीच सकता हूँ भरीट सकता हो, लेकिन गीफ जीत नहीं सकता है, अगली बार क्लास में मेरे डॉक के बारे में बता के मैं भी गीफ्ट जीत लूँगा, या भोलेगा तू, डॉक भॉबफ हो करता है, ऐसा बोलेगा क्या, या फिर बोलेगा टाग उटा कर शुच करता है, अंगले डॉक से टाइम बहुत हो चुका है मम्मी डैडी अब तक आये क्यों नहीं अपू बाबा अब खाना खालो बाबा मम्मी डैडी आने के बाद ये गिफ्ट दिखा कर उसके बाद में खाऊंगा तुम जा वो अभी नहीं आएंगे बाबा वो कोई नई फैक्टरी बनाने के लिए नई जमी देखने गए है बाबा पता नहीं कब तक आएंगे बहुत रात हो चुकी है अब काना काके सोचाओ बाबा अरे मेरे ब्रेन में स्पून डाल गर मत खाओ वो क्या है बाबा कोई नए फ्लेवर की आईस क्रीम है क्या ठीक है मैं जाकर आपके लिए दूद लाती हूँ अरे मैडम को पता चलेगा अब बाबा नीचे सोये है तो मुझे तो जान से मार देंगे बाबा बाबा नीचे क्यों सो गए बाबा अरे रे रे ओ अरे गागी अपको सोग या क्या मैं उसके लिए आईसक्रम लाई हूँ पता नहीं क्या हो गया है आपका इंतजार करते करते सोग है खाना खा लिया इसने आपके आने तक कुछ नहीं खाऊंगा ऐसा खेह रहे थे मैम सब बहुत कोशिश किया पर खाना नहीं खाया अरे शिट इस अब तुम्हारी वज़े से हुआ है मेरी कार सर्विस पर दी होती तो ऐसे नौबत नहीं आती है ऐसी बात कर रही हो तुम मैंने जानबुच के किया है क्या मैं और वेनु तो जाही रहे थे फिर तुम क्यों पीछे कि अब उसे खाना खिलाओ क्या हम जगडा कर रहे हैं नहीं मजाग कर रहे हो सब के सामने तुम लोग जगडा कर रहे हो कितने शरम की बात है सब मुझे ही बोलते है काथी मेरे साथ आईए जी जा जी शांती से जीने नहीं देती है अट जा मेरे शेर अभाम दर स किसकी है इन हम ये मुझे Kyleestra में चोरी किया जी हा हूँ अश्यां एक तो चोरी की ऊपर से सीनत चोरी कर रहा है ये ऑर क्षुर क्या हूँ अज Syria करकरा देखते क्या हूआ किरन, जा बात है ? क्या बताओ मैं ? आजकल ये बहुत आजीब अजीर भार्कते कर रहा है अप्पू ऐसा ललका नहीं है . He is a good boy क्या हいます ? नहीं ममी डेड़ी पर तुम गुष्सा हो रहे है। ऐसा नहीं है मामा जी जुरी स्कूल में तो ये स्कूल से किसी का पेन चोड़ी करके लाया है, टीचर को पता चलेगा तो हमारी इज़त चली जाएगी. तुम चुप रहो किशोर, बच्चे ने अंजाने में कर दिया होगा, मैं स्कूल जाता हूँ, इसके टीचर से बात करके जिसका पेनों से लोटा देता हूँ, इतनी जोटी सी तो बात है, ठीक है, वो काम तुम कर देना, चलो किरण, ताइब हो गया है, या, टेंशन मतले नापू, मामा जी स्कूल में मुझे ना, देखो, मैं सब समझता हूँ, लेकिन अभी ममी डैडी तुम से गुस्सा है, मैं टीचर से बात करके तुम्हारी प्रप्लम सॉल्व कर दूँगा, आपू, आओ चलो, किर न, किरन, प्रेजन मेस, लटा, प्रेजन मेस, सन्धिया, प्रेजन मेस, अप्व, प्रेजन मेस. इतनी देर की हो गयी तुम्हें, मैं यस ली, वर यू? मैं अपू का मामा हूँ, यह पैन अप्पो के बैग में गलती से आ गया था, इसके सारे फ्रेंड्स इसे चोड़ चोड़ कहके बुलाएंगे, इसलिए डर रहा था, आप प्लीज यह पैन उसे लोटा दीजे जिसका है, वाट, यह पैन गलती से आ गई है, क्या है यह सब अप्पू, आम क्वाइट अन आने से बना कर देगा, stop this nonsense, कल अप्पू ने क्लास में हाथी के बार में बहुत अच्छी स्पीच दी थी, मैंने इंप्रेस होकर यह पैन अप्पू को गिफ्ट दी थी, अप्पू ने चोड़ी नहीं की है, अप्पू ऐसा लड़का नहीं है, जीहा, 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 अप्पू, बिटा, बिटा, बिटा प्रीज, जो बजो, अप्पू मुझे थोड़ा सा अपसेट लग रहा है, something is missing, आज इसे अप घर ले जाए, पर कल स्कूल भेज दीजिएगा, थेंक्यू, थेंक्यू मैं, जीहा, जीहा, अपस्त, आप लगा, अपस्त, इसे कैसे मना हो, कैसे खुशकरो, अऑश्य, आइसक्रीम खिला दूँ क्या है? अप्ष। क्रेजी बॉय आजो अप्ष। चलो अप्ष। क्यों सी आइस क्रिम खाओगे? नहीं मुझे नहीं चाहिए प्लीज अगर तुम्हें नहीं भी खानी है तो मुझे खानी है मेरा दिमाग बहुत जादा करम हो गया है मुझे नहीं चाहिए मामा जी मेरा मुट ठीक नहीं है अप्पू तुमने हमसे जूट क्यू बोला कि तुमने पहन्चोरी किया है ओ यह पुरानी फिल्मों के विलन की तरह लुक क्यू दे रहे हो बता न अप्पू जब टीचर ने तुम्हें गिफ्ट दिया था तो घर पे जूट बोलके डांट क्यू खाई प्लीज कुछ तु बोलो न अप्पू कम से कम मेरे मम्मी डाडी को मुझे पर इंट्रेस्ट आएगा सोचकर क्या मतलब उन दोनों को तुम में बिल्कुल इंट्रेस्ट नहीं है क्या क्या हुआ बताओ न असली प्रॉब्लम क्या है रोने से क्या होगा प्लीज कूल डाउन अप्पू कंट्रोल यो से ला अरे बहादूर बच्चे रोते थोड़ी हैं बी ब्रेव अब बताओ मुझे आखिर प्रॉब्लम है क्या मुझे कोई पसंद नहीं करता कम से कम मैं बिगड गया हूँ पता चलेगा तो मम्मी डाडी इंट्रेस्ट दिखाएंगे सोचके इसलिए तुमने जूट बोला है ना पू यू सिली बॉइ किसने तुमसे कहा कि मम्मी डेडी तुमसे प्यार नहीं करते हैं वो दोनों तुम्हें बड़ा आदमी बनाने के लिए बहुत महनत कर रहे हैं मैं उसे बात करूँगा अभी चलो आइस क्रीम खाते हैं अरे जो भी बीस ओवर में पचास मारेगा वो जीत जाएगा हेड्स मेरा है टेल्स आया है बैटिंग करो कमान कमान चल्दी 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 बैया मैं भी खेलूंगे बैया ठीक है मुन्नी चलो यहां खड़े रहो आट आट आओ लिए कर दे बॉल डाल बॉल डाल बॉल दे बॉल दे बॉल दे बॉल दे आओ, आओ, पक्ड़ो, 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 पॉल, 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 अरे तुन्हे बॉल क्यों छोड़ा यार? बॉल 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 अरे बॉल क्यों छोड़ दिया यार? 46 रंस ओवर एलिफेंट मुझे पावर देना प्लीज विन ये विन ओषिट वावर रच ये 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 पाई यार क्या हुआ बाबा? किसने फोन किया था? मेरे फ्रेंड ने क्या कह रहे थे? मुझे बता रहे थे कि घर में हाथी रहते हुए भी सारा गाउं क्यों डूण रहे हो मैड बॉय कह रहे थे मुझे अब ध्यान से देखो कहा है बाबा? हम दोनों ही तो दिख रहे हैं नहीं मैं और हाथी दिख रहे है हाँ क्या बाबा? मैं हाथी जैसे दिखती हूँ क्या ऐसा करोगे तो मैं काम छोड़ दू ऐसे ही मजाग की आणटी दिल पे मत लेना प्लीज मैरे अपू बाबा जैसे कहेंगे मुझे वह पसंद है बाबा चीक है मुझे भूख लग रहे है कुछ खाने को दो एक मिनिट पे लाती हूँ हाँ आती हूँ हाँ बाबा आती हूँ दीदी क्या है दीपा तुम्हें अपू अच्छा लगता है अच्छा लगता है मुझे अपू भाया ही अच्छा लगते है ऐसा क्यों? मुझे चाफलेट देते हैं खेल में शामिल करते हैं सच में आतो तुम्हें कौन पसंद है मुझे भी अपू ही पसंद है तुम तो शिद्दू के साथ गूमती हो ना उसके साथ नहीं गई तो वो मुझे मारता है अच्छा ऐसा है क्या? अपू गुड बोई आतो सिद्दू बैड बोई इसमार सिद्दू तुम्हें मारेगा तो अपू को पता देना हाई मुन्नी हाई अपू हाई दीपा हाई अपू आज तुम लोग क्लास में नहीं गए हाई ठीक है तुम सब ये चौकलेट खाओकर क्लासरूम में चले जाना बाई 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 अपू बाबा अपू बाबा या है अंटी मिल्क मिल्क तैंक मेरा अपू बाबा तैंक्यू तैंक्यू पाप्रे ये क्यू आ गया सिद्धू या कैसे आ गया उस पतं को कट कर बाईया संभाल कर अब क्या करूँ वो मेरा पतं काट देगा अरे हमारे अपू का पतं भी आ गया अरे वाँ अपू आ गया अपू आ गया आज आपू आ के कट करते बाईया कट करते अरे कट कर यार तेरी पतान काट गई अप्पू आज संडे है ना स्कूल उनफर्म क्यों पहना है आज मुझे और मेरे फ्रेंज को मैम जू पार्क दिखाने ले जाने वाली है अरे ये बात मुझे पहले बतानी चाहिए थी ना तुमसे मिलने के लिए प्रिया अंटी बहुत दूर से आ रही है मैंने उनसे कहा कि तुम आज घर पे ही रहोगे नहीं मम्मी आज मैं जू पार्क जाकर रहूँगा अप्पू बहुत दिनों से प्रिया अंटी तुम्हें देखना चाहती है उनके आने के बाद तुमारा जाना बिल्कुल ठीक नहीं है उन्हें दूसरे दिन आने के लिए कहो आज मैं हाथी देखने का चांस मिस नहीं करूँगा अप्पू मेरी बात सुनो बेटा फ्री होने के बाद मैं तुम्हें ले जाओंगी न अब कब फ्री रहोगी बताओ मुझे तो टीचर के साथ हाथी को देखने दो अब फिर कभी ले जाओंगी न आज के दिन घर पे रहो न ऐसा बहुत बार बोला है लेकिन एक बार भी मुझे लेकर नहीं गए वो देखो बस आ गई बाई मम्मी कमान चिल्रेन हम जो जो भी जानवर देखना चाहते थे हम देख चुके हैं न जी हाँ हमने सब देख लिया लेकिन हमारे अप्पु को हाथी पसंद है उसने नहीं देखा लगता है यहाँ एलिफेंट हो सकते हैं टीचर मुझे हाथी दिखाईए न क्यों नहीं दिखाऊंगी अप्पु हमने ये प्रोग्राम इसलिए तो बनाया है ना चलो कमान हाथी वहां पर है चलो जल्दी से आओ आप सब लोग कहां जा रहें मैडम बच्चों को हाथी दिखाने के लिए वो नहीं है मैडम उसे डंब करके बैंगलोर ले गए हैं सौरी अप्पु मैं तुम्हें यहाँ हाथी नहीं दिखा पाई अप्पु तुम आ गए आँटी कब से तुम्हारा इंतजार करे थी और अभी वो चली गई क्या बात है अप्पु हाथी नहीं दिखा तुमने जू में हाथी नहीं है क्यों नहीं है उन सबिल को बैंगलोर बेजा है अच्छा हुआ पेरेंस की बात नहीं मानोगे तो ऐसा ही होगा तुमने मम्हा की बात नहीं मानी ना इसलिए वहाँ एसलिए glass of acid in brain किरन, क्या हुआ किरन, अप्पु रो क्यों रहा है, क्या बात है बेटा, अप्पु को हाती पसंद है न किशोर, जू में भी हाती नहीं देख पाया, नेक्स्ट वीक हम अपना सारा काम छोड़के इसे केरला लेके जाएंगे, केरला क्यों मम्मी, वहां हाती होगा क्या, अप्पु अभी तक आया क्यों नहीं, मुझे क्या पता, हाई फ्रेंस, ऐसे सभी मुर्जाये से क्यों हो, कल तुम्हें देखके लगा, आज नहीं आओगे, क्या रो रहे थे तुम, कल मेरा मूर देखकर, मेरे मम्मी डाड़ी अपसेट हो गय, हालिडे में मुझे केरला ले बहुत पेकता है, कल किसने देखा है, यह जब जाएगा ता पता चली जाएगा, हाँ औरे रुख जा, रुख जा, रुख जा, रुख जा, फो दे रुख नहीं सेकता है क्या, बक्री की तरह चिलाता रहता है बस, अ, हालो, कौन है? अरे काकी, मैं, मैं वेडू बात कर रहा हूं क्या? वेडू गपाल स्वामी है? काकी, मैं कोई भगवान भगवान नहीं हूँ मैं सिंगापूर से किरन मिम साब का भाई व्यनु बात कर रहा हूँ अरे रे, माफ करना साब मैं कुछ औरी समाझ रही थी माफ कर दो साब कोई बात नहीं, वैसे अप्पु का है मैं जल्दी में आया, इसलिए उससे मिल भी नहीं पाया बाबा, रुकिये, रुकिये, बाबा बस आई गए अप्पु बाबा, मामा जी का फोन है सिंगापूर से बात कर रहे है, हम, बात कीसी है हेलो, मामा जी, हाँ आर यू मुझे बिना बताए क्यों चले गए थोड़ा अर्जेंट काम आ गया था, इसलिए आना पड़ा अब मुझे धेर सारे पैसे कमा कर अपने भाजे को असली हाथी भी तो दिलाना है सच कह रहे हो, मामा जी हाँ, बेटा प्रॉमिस? अच्छा सुनो, हाथी के चक्कर में आके पढ़ाई में छोड़ देना एक बार पढ़ाई करके बड़े अदमी बन जाओगे ना तो एक क्या फेर सारे हाथी खरीज सकते हो मामा जी, आपको एक बाद पता है क्या? कौन सी बाद? मुझे मम्मी, डैडी, केरला फोरेस्ट लेकर जाने वाले हैं अरे वाँ जहां मैं बहुत सारे हाथी देखूंगा वेरे गूड, वहाँ जाके अच्छे से एंज्वाई करना बाई मामा जी ओके बेटा, बाई अब इनसान की जिंदेगी में हमारे लिए आनिमल्स कितने जरूरी हैं इसके बारे में हमें एक लेक लिखना है Once upon a time, in any country, एक particular place से दूसरे place पर इनसाने को ट्रावल करना हो या food items को ट्रांसफर करना हो तो आज की तरह transportation system नहीं था उस समय most probably इनसान आनिमल्स को ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ करते थे चाते चाते इनसान में technology डेवलाप होने की वज़े से motor vehicles इस्तमाल में आ गए For example, lorries, trains, trucks, buses और बहुत से vehicles हैं अब इनसान की जिंदगी का हिस्सा बन चुके हैं बट इतना होने पर भी आज भी इनसान जानवरों की मदद लेते आ रहे हैं हाथी, घोडा, ओंट आज भी हमारे काम आ रहे हैं आज भी चंगलों में कटे हुए बड़े-बड़े पेड़ों को लॉरी में चढ़ाने के लिए हाथी होते हैं दस लोगों से जो काम नहीं होता है, एक हाथी वो काम आसानी से कर लेता है क्यों अपू, सही कह रहे हुँ ना? येस मिस ऐसे बहुत से कामों में यूस आने वाले जानवरों को वही इनसान बड़ी बेरहमी से हत्या करके उनकी चीजों का बिजनस कर रहा है अब कोई भी चानल देख लो, कोई भी पेपर देख लो, आजकल जानवरों की हत्या की खबरे बहुत ज्यादा पढ़ने को मिलती है अगर हम ऐसे ही करते रहे तो जंगली जानवर कुछ ही दिनों में खत्म हो जाएंगे वाल्ड अनमल्स का शिकार करने वालों को सबक सिखाने के लिए government को serious action लेना होगा At the same time, हम सभी को भी उनकी रक्षा करने के लिए ready होना होगा पेड काटना, बंद करना होगा एन्वाइमेंट को कैसे बचाते हैं, उसी तरहे वाइल्ड आनिमल्स को बचाने के लिए भी हमें लड़ना होगा. Today's topic on save wild animals is over. Hello? Hello? कौन? मैं हूँ आणटी किरन हाइदराबाद से. बेटी, तुम हो क्या? इतने दिन के बाद फोन किया तुमने? कैसी है आणटी? हाँ, मैं अच्छी हूँ. अच्छा, ठीक है, क्या बात है? बहुत दिनों बात याद किया तुमने? मैं और किशोर आफिस के काम से यूरोब जा रहे हैं. आप प्लीज आके अप्पू के साथ रह लीजिए. अब जल्द से जल्द गाउं से हाइदराबाद आ जाएए. क्यों नहीं आऊंगी? वैसे मुझे हाइदराबाद देखे हुए, बहुत साल बीद गये है. हाँ, तो जल्दी से निकल के हाइदराबाद आ जाएए. अच्छा, ठीक है, अभी निकलती हूँ. ये क्या है, मम्मी? नेक्स्ट विग तो मुझे केरला लेकर जाने वाले थे ना? आफिस के काम से यॉरोप जाना पड़ रहा है. डाडी को भी यॉरोप में बिजनिस करना है. इसलिए हम दोनों साथ में जा रहे हैं. तो मुझे भी लेकर चलो. चिल्डर्न आर नॉट अलाउट. तो केरला कब जाएंगे? मौका मिलने पर चलते हैं. पैसे भी केरला कहां जाने वाला है? अपू, हर बात पर ऐसे रोते नहीं हैं. फिर मैं समझना होगा. वापस आते टाइम, बहुत सारे खिलाने ले आउंगी. हलो? किरान, फ्लाइट निकलने में तीन गंटे बाकी हैं. तुम अभी घर से निकली नहीं किया? अभी निकली रही हो, किशोर. डाड़ी एरपुट पे वेट कर रहे हैं. तुम्हारे देखबल के लिए कल आउंटी आ रही हैं. अच्छे से पढ़ना और अच्छे से एक्जाम देना. हम बहुत जल्द वापस आजाएंगे. बाई! ऐसे बहुत से कामों में यूज होने वाले आनिमल्स को वही इंसान बड़ी बेरहमी से हत्या करके उनकी चीजों का विजनेस करते हैं. हाँ, मिस्स की बात सच है. कैसे, मैं कैसे जानवरों को बचा सकता हूँ? हम केरिला कब जाएंगे? मौका मिलने पर जाएंगे. वैसे भी केरिला कहां जा रहा है? क्या हुआ अप्पू? यहां केला क्यों बैठा है? कुछ नहीं है. अप्पू, एक्जाइम्स हो गए हैं ना? चलना खेलते हैं. मूर नहीं है, दीदी. क्यों? किसले हैं? मेरे मम्मी डाडी केरला ले जाने का वादा करके यूरोब चले गए हैं. मम्मी डाडी हमेशा इसे ही करते हैं. वादा कभी नहीं निभाते. अप्पू, सिद्धू अपने पस क्यों आ रहा है? लगता इसके फ्रेंड्स ने भखा दिया होगा. हाई अप्पू. हाई सिद्धू. हैप्य फ्रेंड्शिप डे. थांक यू, सेम टू यू. मैं हमेशा तुमसे जगड़ा करने के कोशिश किया करता था. लेकिन तुमने मुझसे कभी भी जगड़ा नहीं किया. तुम भी मेरे फ्रेंड हो यार. तुमसे क्यों जगड़ा ये हमारा फ्रेंड नहीं है. ये हमारा दुश्मन है. दुश्मन होता तो हमसे आकर बात क्यों करता ये. मैं भी तुमारा फ्रेंड बना चाहता हूँ यार. अप्पू, इससे अपने ग्रुप पे शामिल कर ले क्या? फ्रेंड्शिप डेपर आकर पूछा है. आप लोगों क हाँ आओ भाई आओ. कैसा चल रहा है दुकान तुम्हारा? बहुत अच्छा चल रहा है विया. एक जर्दा पान खिलाओ. खीक है. अंकल चॉकलेट मिलेगी क्या? देता हूना बाबा. आप कहां जा रहा है भाईया? अरे यही पर ये पास वाली अदिलाबाद फॉरिस्ट म अरे अप्पो यहां ओ यार. अरे अप्पो मुझे एक आइडिया आया यार. क्या है यार? तुम हमेशा से हाथी को देखना चाहते थे ना? हाँ हाँ तो अब क्या करेंगे? इस लॉरी में बैटके, हम जंगल में जाके, हाथी को देखे वापस आजाएंगे. अरे क्या बात कर रहे हो घर में पता चलेगा तो मार पड़ेगी. अंधेरा होने से पहले घर आ जाएंगे. जंगल में जाने से हाथी दिखेगा क्या? सिर्फ हाथी? क्या? सारे जानवर दिखाई देंगे. ऐसा क्या? ठीक है भईया. जो रहे? हो गया क्या? रेडियेटर बहुते गरम हो पानी डालता हूँ. ठीक है जल्दी कर. मुझे भी जंगल देखना है. मैं भी आओंगी. मैं भी साथ चलूँगी. पता नहीं मुझे डर लग रहा है. हाथों मात आओ तुम लोग. हम लोग खुशी से हाथी को, शेरों को, हिरन को, सब को देखकर आते हैं. तुम लोग यही मैं रुको. ठीक है. मैं भी साथ चलूँगा. हाथों खामोशी से इस लौरी में बैठ कर चलते हैं. चलो. अपू, अराम से के. आचा, आचा. अरे, चुपचा, बैठ चाओ सब, चुपचा. चलो, बैठ चाओ, बैठ चाओ. बैया, कौनों गाना बजाईये न? लगाता हो रहे. ये! हमारी इंक्वारी के मुताबिक, आपके स्कूल के बच्चे पान के दुकान से गाइब हुए हैं. वैसे अपू के घर से हमें कोई कंप्लेंड नहीं मिलिये. वो लड़का भी इनी के साथ गाइब हुआ है. जी हां, सर. पता चला है कि अपू भी घर नहीं पहुचा है. उसके पेरेंट्स यूरॉप गये हैं. कामवाली रोते हुए कह रहे थी. ओ, I see. इसलिए कोई कंप्लेंड नहीं हुई. मेरे हिसाब से उस पान दुकान के पास खुछ तो हुआ होगा. इसलिए हमें अपनी चान बीन वहीं से शुरू करनी चाहिए. ए, 302. सर. वो पान दुकान वाला आया है किया? आया है, सर. उसे अंदर भेजो. नमस्कर, सर. क्यो हुरे? बच्चे कहा हैं? मैं नहीं जानता, सर. मैं गरीब आद में हूँ, सर. वो दुकान पे पक्का आता था, सर. चॉकलेट भी खरीदा, सर. वहाद में वो कहां गया, मै महाँ पे थे क्या? अच्छे से सोच के बताओ. तुम जो भी बताओगे, वो बहुत ही इंपोर्टन क्लू होगा. याद आगिया, सर. जब बच्चे चॉकलेट खरीद रहते, तो वहाँ एक लॉरी खरी थी. ओके, उस लॉरी को तुमने पहले भी देखा था क्या? हाँ, वो हमेशा मेरे पास आती है, सर. लॉरी ड्रावर बहुत अच्छा इंसान है. जब भी दुकान के सामने आता है, मुझसे ही पान खरीदता है. वैसे वो लॉरी गई कहा होगी? अपने पास वाली जंगल में ही गई है, सर. लॉरी नमर पता ही क्या? इतना ध्यान नहीं दिया, सर अपने पास के लक्ष्मी टेमबर डीपो से लोडिंग होती रहती है, सर. लक्ष्मी टेमबर डीपो. कौन उठाओ, इडियाट. हलो? का हुआ? कितनी देर से फोन कर रहा हूँ? हा? मैं शांती नगर से एसाई रंजीत कुमार बात कर रहा हूँ. सॉरी, सर. ठीका, ठीका है. अच्छा, एक बात बताओ. AP 033249, अनलोड़ेड लॉरी, फोरेष्ट में आई है क्या? सर, एक मिनट, सर. सर, आई है, सर. कितनी देर हुई है? आदा गंटा पहले आई है, सर. एनी प्रॉब्लम सर? वह सब मैं बात में बताओंगा. तुम तुरंत एक काम करो. बताइए, सर. तुरंत जंगल में जाओ, और वह लॉरी कहां पे है, पता करो. ठीक है, सर. ठीक है, ना? ओके, सर. अरे, जंगल में इंट्री हो चुक है, यार. हाँ, यार. ये! राइवर अंकल उतर चुके है, साइलेंस. सुनो, मैं मंदिर जाके नार्यल चढ़ा कर आता हूँ, तुम इंजन ओयल चेक कर लो, अच्छे से. ठीक है, भाई. आ रहो मैं, हाँ? ठीक है, भाई. अड़ी, तुसू जाना है, यार. तुझे सब कुछ टाइम पर ही आता है, यार. सच में आ रहा है, यार. जाओ, करके आख, जाओ. बापने, मुझे डर लगता है, तुम भी चलो. ये, भगवान, क्या करें? चलो, चलते हैं. तुझे हमेशा यही आता है, क्या? चलो. आओ, मुन्नी, यहां पर बैट कर खेलते हैं हम. आओ, मीना, सूपरशीना. तुम मुझे हम रही जाओ, जु warm, करिण आड़ा है, क्या का बीजिए, क्या कमा, क्या ठावर लार women, क्या सल घ्र का माई․ अंबर वलार मुझे के वक्या मुद़ वारि、 यॉपान पनाड़ार ओवाण यूद। हाथी के स्वरूप मेरे गनेश जी आपके सिवा हमें कोई नहीं बचा सकता हम सब्की मदद करिये बपा मदद करें स्वामी मुझे हाथी दिखा देना सब तेरी वज़े से हुआ है अपको हाथी मिलने तक हमें हर बुरी चीज से बचाना है हमें यहीं पर सोना होगा यार अगर यह शेर आगया तो अरे ऐसा कुछ नहीं होगा चीख्या थोड़ी देर यहीं पर रेस्ट करेंगे फिर जंगल में चलेगे प्यार अगर ऐसा होगा तो अरे बाबा अब तक नहीं आए अरे बाब प्रे टाइम ही बहुत हो गया है सुनिये मेम साब आप बाबा अपते घर नहीं आए अंधेरा होने वाला है अंधेरे के पीछे उजाला होता है हाँ टेंशन मतलो क्या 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 उजाला आप बाबा नहीं आए है मैं परेशान हो रही हूँ वो आ जाएगा काकी असल में टेंशुन में ही टीवी सीरियल देख रही हूँ बीच में आकर एड की तरह आकर डिस्टब मत करो आप से तो मेरी मुसीबत और बढ़ गई है वक्त में साब में साब भी घर पर नहीं है मैं किसे बताओं अभी भगवान अरे अप्पू बाबा अप्पू बाबा अंधिरा हो गया है अप्पू बाबा अब तक नहीं आ है मैं क्या करूँ खुछ समझ नहीं आ रहा काकी खाना तयार है क्या टेबल पर रखा हुआ है खा लीजिए ठीक है अरे अप्पू बाबा नहीं आ है आपू मैं किसे बताऊं मैं तुम्हे सपने में देख कर बहुत खुश हो जाता हूँ लेकिन मम्मी डैडी मुझे छोड़ कर योरोप चले गए तुम मेरे साथ रहोगे ना अब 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 आ शेर आया वहाँ हो देखो अबटो बनी जल्दी आटो शेर आया जनकर किया अब करें कि अबार कुछ ऑ करें थे अब अब कुछ तो अरe इसे को चीज़ हो तो इससे अपलाई करो तो वो से डिर कर वह से दूर बहुत अच्छा एडिया था अप्पू तेरा दिमाग तो कमाल का है बहुत अच्छा एडिया था अप्पू मैं तो सोची नहीं पाया बड़ी मुसीबत से हमें बचा लिया तुमने बतों से देखते ही ड़ंगे है किया यारप्पू हम हाती देखने आये तो बीच में यी शेर कहां से आगया वो रात में नहीं सोते हैं क्यों एसा क्यों तेरे जैसे बच्चों का डिनर करने के लिए माल डालूंगा दुबारा पालतु सवाल किया तो मैंने कौन सा सवाल में यह उसकी आवास थी मुझे नीन दा रही है मुझे भी नीन दा रही है ठीक है यहां रहना सेफ नहीं है लेकिन चलो अंदर चलते हैं कि आख मुली उठो ए उठो अरे सिद्धू उठो यार पम्मे बूस्ट बूस्ट नहीं वेस्ट फैलो कहा है यारम लोग जंगल में अब चलो कहां पर इतनी जल्दी भूल गई क्या हाती मिलने तक हम सब को घूमना ही होगा मोहाद धोके रेडी हो जाओ कैसे यार तूटब्रस भी तो नहीं है वो यहां नहीं मिलेगा जाके उस नीम की डंडी से दाद घिसो अरे कड़वा होगा वो दातों के लिए अच्छा है कि टान्वों को दो डालता है ठीक है चलो चलते हैं मुन्नी आओ अपो इसमें उदर कर नहा सकती हूं यहां नहाने की जरूरत नहीं है मुहाद धोकर निकल जाते हैं अरे हम कहां नहाएंगे यार वहां चलकर नहाते हैं मुझे नहाने के लिए बडा सा वाटर्फॉज चाहिए ह। इसवें Sophos होते हैं धूने से मिल जाएंगे हमें ॏटर्फॉज नहीं डूनना है । हाथी को डूनना है तो सारी-सार, यहां मुष्य काम से तो आए थी ना, ठीक है. अभी face wash करके जंगल के अंंडर चलते हैं. अपू बाबा, कल से गायब है. अपू बाबा, कल से दिखाई नहीं दे रहे हैं. का गये हैं, कुछ नहीं पता. क्या कोई भी नहीं है बताने के लिए? लगता है अप्पू बाबा पाग गए अगर आएंगे तो मेरी मनत पूरी कर दूँगी अपने बाला जी को साब जी आप आगे गजब हो गया साब जी क्या हुआ का कि इतना रोकियो रही है बता हुँ साब बहुत गजब हो गया साब अरे खीक से बताओ ना क्या बात अप्पू क्या अप्पू को वो तो बेटा वेनू मुझे पहचाना नहीं मैं हूँ तुम्हारे गावाली अंटी सभी लोग मुझे महलक्ष में कहते हैं अरे रहने दीजिए ना पहले मुझे अप् अप्पू दिखाई नहीं दे रहा है और उसके मम्मी बापा काने चार दिन पहले ही विदेश आ चुके है जाने के बाद अप्पू बदो बात की थी तो जाने के बार आप यह नहीं लोटें आया आखिर गया कहा होगा काकी मैं जरा पुली स्टेशिन जा के पूश ताच कर बेता, आते वक्त खाने के लिए कुछ लेकर रहना, करका खाना काफी नहीं है क्या, काकी, साब, अगर केरन का फोन आ है तो उसे अप्पू के बारे में कुछ मत बताना, वो लोग घबरा जाएंगे, फाल्तों का टेंशन लेंगे, ठीक है साब, सार चाहे, अरे प्रकाश, इत काम किया उसने, जाओ, यस सर, हाई इंस्पेक्टर, हो, आर यू मिस्टर वेनू, यस सर, प्लीस सिट, आप ही अप्पू के मामा हो, हाँ सर, अप्पू के बारे में मैंने आपको बताया था, कुछ बता चला, अभी तक तो नहीं, पर हमारी पूशताच हर जगा जारी है, हम हमारे लोग पास्वाले फॉरस्ट में गये हैं, हाँ, वैसे अप्पू को एलिफेंट बहुत पसंद है ना, जी हाँ सर, आप चिंता मत कीजिए, वो हमें बहुत जल्दी मिल जाए, वो कोई क्रिमिनल नहीं, बच्चे हैं, मैं जानता हूं सर, पर उसके पैरेंट्स अभी में हैं, उन्हें इस बारे में कुछ पता नहीं है, अगर पता चला तो टेंशन में आ जाएंगे, किसी भी हाल में हमें अप्पू को उनके यहां आने से पहले ढूड़ना होगा, इंस्पेक्टर, वी विल ट्राय आवर लेवल बेस्ट, ओके सर, अगर उसके बारे में कोई इनफोर्मेशन मिले तो मझे बताईगा, जरूर करूँगा, थैंक्यू से, जल्दी जल्दी चलो यार, भूख लग रही है यार, हाँ यार अप्पू, मुझे भी भूख लग रही है, आश्टी का टाइम है ना, पेट में चुए दौड रहे है, रात को भी कुछ नहीं खा मैंने भी तो नहीं खाया ना, मैं कोई रोबोट नहीं हूँ, आँ, ब्रेक्फास्ट रेडी है, चलो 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 चल्दी चलो, आँ पर, और कहां, घर पर, सबके सब पागल हो गए हैं, मैं तो चल्मी नहीं पा रही हूँ, इसलिए लड़कियों को साथ नहीं लाना चाहिए, ऐसा कोगे तो मुझे गुस्सा आचाहेगा, गुस्सा करने की ज़रूरत नहीं है, अपना काम पूर करें जाना है, एचलो, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, आपना काम देखो, वो मोरनी इतनी सुंदर है, परसो जूम ए नहीं देखा था क्या, वो फीमेल थी, नहीं नहीं, डान्स नहीं करता, मेल मोरी, अच्छे से डांस करते हैं अक्या तुम्हें नहीं пап क्या मैंने सूचा मोर नी सुन्धर ते इसलिए मोरी यह अच्छा डांस करती होगी जानवरों मैं मेली अच्छे होते हैं कैसे प्ता मेरे मामा जी ने बताया हुई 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 वाव, what a waterfall हाई सर हाई इस्पेक्टर, प्लीज, बैठी है ना तो सर, अपो के बारे में कुछ पता चला नहीं सर, हमारी तलाश जारी है वी आर गोइंग तो फॉरस्ट बच्चे कहा है ट्रेस करके आपको इंफोर्मिशन देता हूँ हो सके तो सबको साथ ही ले आऊँगा मैं भी आपके साथ चलूँ क्या ज़रूरत नहीं है सर सारा डिपार्टमेंट उसी काम में लगा है यही बताने के लिए मैं आपके पास आया हूँ ओके सर, अब मुझे चलना होगा थैंक यू सर और बेउन और ताम इसह खूआ के सबीर q क्यआ हूँ किक्रोका है यहार अयू भी खुआ लग रही है तो क्या बात है बोलना यह मात की याद आ रही है मुझे भी याद आ रही है चीक है घर चले जाएं क्या नहीं नहीं तुम्हें आती देखना है ना तुम्हारी सारी मेनत बेकार चली जाएगी हाँ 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 उत्रो यार अरे मुन्नी कहा है वो देखो सो गई है चले यार चलते हैं साब थोड़ा नाश्ता कर लीजिये साब नहीं काकी मझे भूक नहीं है फोड़ा साथ खालीजिये साब पहले ये बताईए पुली स्टेशन से कोई फोन आया था क्या नहीं साब वैसे किरन किशोर ने बहुत गलत काम किया है उन्होंने क्या कर दिया साब अप उसे वादा किया था कि उससे केरला लेके जाएंगे और खुद फॉरण घूमने चले गए इसलिए वो नराज होकर घ चला गया जिया है जिया है यह वह सब्सक्राइब बच्चों के माब आप जादा ही प्रेशर दे रहे हैं सर अजबर मुझे भी सीनियर से बहुत कॉल आ रहे हैं यह उपरेशन हमारे लिए बहुत रिस्की है रिस्क लेना होगा असल में वो लोग इसी फॉरेस्ट में घूम रहे हैं पता नहीं तुम्हें आप तो जानते हैं सर यह अदिलाबाद फॉरेस्ट बहुत बड़ा जंगल है सर लगता है उन्हें ढूनने में बहुत वक्त लग जाएगा अगर पच्चों को नहीं ढून पाए तो एस्पी साब मैं कौन है यह जानते हूं इस फॉरेस्ट का किंग हूं चोर हूं सब कुछ मैं हूं आप पिर अपन है क्या सार एक दाओ उससे भी बढ़ कर हूं चराब के मीच में आज़तों सबाल पिना किये खामोच बठो यार तुम चुक्चा बठो यार आप बताए सर जो लोग आय थे गाले नकाब पहने वे थे मैंने हिम्मस से उन पर अटेक किया उनके हाथों में मश कुछ भी नहीं है उनकी बाते सुनकर मुझे ऐसा लगा कि वह देश के स्मगलर ही हो सकते हैं मेरे अंदर देश भक्ती फूट फूट के निकलने लगी सब सच में बवा था सर है पीच में मट टोका का चपड़ गंजू इंसान इतने गुस्ताय में मत बोलिये सर सारा नशा सटाय तुम लोगा अंच की तुम लोग मेरी बात को सुनते रहो बतता ये मेरे बाप का क्या यह जाएगा क्ष्व какое और रिया वह झाल गई निकल गई अर तुरन्ठ मैने उन पर 쳤 चैख किया सुनिये सबγαquisव चोटा सा डाउट है चल पूछना अगर आप इतने बड़े देशवक्त होते तो जंगल के जानवरों की चम्री चोरी करके क्यों बेच रहे होते अपे तरी तो फोल सार फोलिजे फोल ठाके बात कीजे हालो फोलिजे और अफिसर रामा मूर्ति स्पिकिंग मैं इस पी बात कर रहा हूँ अँ शर नायू नायू जो बच्चे लापता हुए थे उनकी कोई इनफोमेशन में लेकिया उनकी को रूंड रहा हूं सर बहुत जल्दी उनके वारे देने के जिम्यदारी मेरे उपर है वो सारे बच्चे हाई सोसाइटी के बच्चे हैं समझ गया ना सार सार ठीक है सर देखो जहां भी उन हाथियों का इलाका होगा मुझे शक है वो बच्चे वही होंगे उस अफू को हाथियों से बहुत प्यार है सर्च करो ठीक है सर समझ गया सर बाफ रहे मेरी नोगरी खत्रे में पड़ गई है यह बच्चे हाथी को देखने के लिए जंगल में क्या आये हैं मैं ही जानवर बन गया हूं मेरा प्रमोशन पीते है दारू लेकिन गारी को पेट्रोल पिलाया यह यह डालाग तेरा नहीं है इसका है अब वो क्या बताएगा वो तो आप से जाना दारू पीके सो गया अब यह कंदा की लिया किसमती घराब है क्या करूं मैं है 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 किट्थ अप क्यों फorrest में आए हो? हम ना? आप क्यों हाई ह हैंठी? मैं? मैं तो ने रिसर्च कर ने आई हूँ घर outta ミानिकल प्रांट पर से ईयू सॉ दियर वे वे वेट इस यू नेम? MY नगल्म सो अप्व मैं नेम इस रमेश मैं नेम इस लेटा My name is Saddam My name is Munyi What is your name auntie? I'm Roja Tell me now, why did you come here? I came to see my friends with my friends Oh, you are a crazy boy Just wait, let me take one photograph Okay Thank you Bye auntie Bye auntie एइसे के चल रहा है क्या देख रहा है एसे मारूं गार जिदे लंदन में जाकर गिरेगा बकड़ सर मेरी पावर खतम हो गई है अब चल नहीं पारा हूं अरे तोड़ी देर पहले करते है पेटरोल खतम हो गया अब तुछ में पावर नहीं है कह रहा है खाना कहा मिलेगा देखो महां दिखाई दे रहा है सर प्री का होटल है सल वहां खाते है हां सर खाते है चलो खाते है अरे वह भूख खड़ा रहे सब कुछ चुपा दो उठो सहाब आगे चलो बढ़े सर अब ही आँ नमस्ते सर आं नमस्ते नमस्ते आप लोग कैसे पढ़ारे या अ हरा है महाँता होटल मेका वाँ था दो हमें काना को जाक है दो चला दो सेर, पहले खाते हैं, भूख लगिये, चलिए सर खाते हैं यहां कुछ बच्चे दिखाय दिए क्या कौन से बच्चे? चार लड़के हैं, दो लड़कियां हैं वो गरों से भाग कर आए हैं, हमें घर से निकालने के लिए कहीं दिखाय दिए तो बता देना यार, यहीं कहीं जंगल में गूम रहे होंगे वो एक्स्क्यूज मी यस उन बच्चों को मैंने वहां जंगल में देखा हैं वो, बेरी गुड फोटो भी निकाला हैं, चाहिए तो देख सकते हैं ऐसा क्या बस देखाना यस यही है यही बच्चे है अरे भुक्कर्ण उटो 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 चलो चलो यहांसे चलो यह वो स्टमीट उटो यार मैं फर्स्टाम फॉरेस्ट में आया हूँ ठीक से चख करो, समझ गया ना क्या है क्या है क्या ग्रूप में खड़े हो तुम लोग बोलो क्या है जंगल में तसकरी करने आया हो क्या अरे नहीं नहीं सर अभी एक घंटे पहले जुन में से एक हाथी आय थी सर बहुत बोड़ी तकड़ी थी हुझे बोला या हाथी को बोल रहा है क्याता हूं आपके कसम सर मेरी कसम है सर इनसे पूछ लिए है चार इतने लड़के है एक चोटी बच्ची है एक बड़ी बच्ची है तुमने उन्हें यहां देखा है क्या नहीं देखा सर हां अगर मिल जा तो मुझे बता देना ठीक है फॉलो में अगर हम देख भी लेंगे तो इस मोटे गैंडे को क्यों बताएंगे जलो रहे हैं मुझे लगता है यह हमें ढून रहे हैं पकड़े जाएंगे और हम रोट पर बिना आये जंगल में घूमते हैं यार बापरे शेर आ गया तो अपू यहां जानवरों से जादा इंसानों को देखकर बॉर्डर लग रहा है है यार से दू सच में और आपू जली साथी को देखकर चले जाते हैं ठीक है चलो चलते हैं पापरे बच्चों को ढून ढून का थक गया हूं बहुत ज्यादा टायर्ड हो गया हूं मूड भी अच्छा नहीं है तारू पी नहीं होगा कौन है धरू पीने के समय दर्वाजा खटकटा रहा है कौन है रहे कोई भी नहीं है यहां पर नमस्कार जर कौन है तू दुरगेश हूं जर वो आपने कहा था था न जर बच्चों की इंफोमेशन देने के लिए इसलिए आई हूं जरू के दिखाए दिये क्या हाँ देखा पर बच्चों के पास भीजने के लिए वह दोनों पागल नहीं है तो छोड़िये ने सहर हाप पकड़ेंगे तो आपको प्रमोशन मिलेगा सच मिलेगा चलो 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 आव खाली है जाएंगे तो काम नहीं होगा ना सथा तो क्या करूं एक हाफ तो ले लीजे सर किसलि थो मसाँड़ा यहले भी कर्मर चला चला शराब तो मिल गए सर हाइं चकना देदे तो पास जाना है तू पीक है यहले पकड़न आप चल मेरे साथ हाँ चल ना चलिए सर है तो दिखाइगा है दिखाइग कि उस तरह जाएं बइक्राणर। चलो चलो वालों हिसे था संट आख को निह दिख रहा है ओछे था लेगतर है मेरी आगों से देखिये सेर वो सभी यहीं मेरे आगों से देख रहा हूं अपनी आगों से देख रहा हूं पर यहां तो कोई नहीं है नहीं है क्या सार होना तो चाहिए वालो नहीं वो देखो वहीं मेरे पापा अम्मा पापा अम्मा और कि दू जाना होगा यार चल चल कर मेर मेरे पेरों में छाले पड़ गाए मेरे बाप प्रोमोजन जाहिए तो थोड़ी मेनद करनी बड़ेगी नज़र अरे बाप रे अब मैं क्या फॉलो करूं मेरी जान तो अब जाने वाली है पीने के लिए ठंडा पानी भी लेकर नहीं आया अबे अरी से फिनिश करते था हूँ और कितनी दूर मिलेंगगई आया बेल में जर हुआ यř्भाला मी चुकर के उपैला मशर्य हों माला मेरिया वह दो फोसके मां मा आममा आये मिरा पढ़्लेव हुआ श्िल क्या है दो इसाइश कूरिये टूलसाद गेसे पर इससोथित एधिक लगें अँश-थी कुल आप सब्सक्राइब ग्रॉण यह जो कि अधूर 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 पापा, मैं नहीं चल सकता बास, बिलकुल मुझसे नहीं होगा हम नहीं चलेंगे सार, वो खुद हमारे सामने आ रहे है वो देखिये सार, सामने बने देखिये चाम, यह कहाँ गया, बीच जंगल में मुझे अके लाँ छोड़ का चला गया अरे बाब रहे दाव मुझे दे रहे था ना अज तुझे जंगल में वासा दिया देखा ना अरे ये मुझे एकेला जोड़कर कहा चला गया ना लाया एक अरे उस जब पार का ट्रांसवर हो गया यार बच्चों को ढूणने की सारी जब्मिदारी मुझे पर है पता नहीं क्या चलेगे सर हलो मैं ऐसा ही राठोर बोल रहा हूं सर मैं पोरेश ओफिसर बात कर रहा हूं बच्चों के बारे में कुछ पता चला आपको पता तो नहीं चला है लेकिन छोटी सी इंफॉर्मिशन मिलिये सर क्या है बताओ उस हिसाब से पता लगाएंगे दुर्गेश नाम का आद्मी इसी जंगल में खुपते रहता है बच्चों के बारे में उसे सब कुछ पता है सर ऐसा क्या हां तो उसे कैसे पैचानेंगे क्या पैंता है सर तो ऐसा बटला सा है हमेशा पिए हुए रहता है सर अरे ये वही आद्मी लग रहा है रोको उसे जाओ अनाम है यह तेरा नामनी है क्या है वही सर पुलिस से बात करते वक्त सीधा खड़े होकर बात करना चाहिए ठीक है सर दाधा नाटक मत कर, समझा? अच्छा बता, बच्चे तुम्हारे पास हैं, हमें information मिली है, कहां चुपाया तुन्हे? मैं नहीं जानता, सर, क reckless officer ने सब बताया हमें, बताओ! वोरेट ओफिसर के पास तो शुराव की लालच में आके जूट बोला था सर, बज्जों के बारे में मुझे कुछ नहीं बता है सर ए छूट से सक नफरत है मुझे, सच बताओ सच कह रहा हूँ सर, अपनी कसम खाता हूँ ये ऐसे नहीं बताएगा, इसकी खातिर दारी करो मिखनी मान क्यू खा रहा है बे, सर सच बताओ, सच बबाट बटाओ, बे सुन, मैं तिरे को अभी के लिए छोड़ रहा हूँ लेकिन अगर कल तक बच्चों को पता नहीं चला तो इसी पेर पर उल्टा लटका दूगा समझ गया रहा है चल उसने जड़ाया इसने उतार दिया भाया का फोन इस वक्त कहिए भाया किरन कैसे कहूं कुछ समझ में नहीं आ रहा अपो घर से भाग गया है अपने दूस्तों के साथ तुम लोगों ने जो प्रॉमिस किया था वो पूरा क्यों नहीं किया क्या कह रहे हैं अप उसे केरला ले जाने वाले थे ना फिर क्यों नहीं लेके गया तुम लोगों की वज़े से वो बच्चा घर छोड़के चला गया वही पास में बच्चों के साथ खेल रहा होगा भैया उसे घर से गाया वह कई दिन हो चुके हैं अरे यह क्या हो गया वह पुलिस टेशन में कंप्रेंट कर दी हैं वो लोग उसे ढूंड रहे हैं हम लोग यहां हर कोशिश कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द हमें मिल जाए पर तुब और किशोर यहां आजाओ ताकि हमें अभू को ढूंड़ने में आसानी हो हम दोनों अभी निकल रहे हैं रोईए मत में साब अपू बाबा आ जाएंगे आपका रोना देकर मुझे भी रोना आ रहा है अपने आपको सम्हालिये मिस्टर किशोर आए मैडम देखे ना अपू बाबा ने ये क्या कर दिया मैडम आप तो इन्हें होस्ता दीजिए पीस कंट्रोल कीजिए वो जरूर वापस आ जाएगा पता नहीं मेरे अपू को जंगल में जानवरों ने कुछ ऐसा कुछ भी नहीं होगा शाथ हो जाएए मैडम आप दुखी होने का क्या फाइदा आप ऐसा क्यों कह रहे हैं और क्या कहूं मैडम अपू इस इंटेलिजेन समझदार बच्चे अपना रास्ता खुद निकाल लेते हैं अपू को हाथी पसंद है हाथी को दिखाने का वादा आपने पूरा नहीं किया अपू को केरला न ले जाने की वज़े से वो नराज हो गया ऐसा आपके भाई ने बताया हाँ किरन उसकी छोटी से खुशी को नजर अंदास करके तुमने बहुत गलत काम किया है अब देखो न अपू की वज़े से बाकी बच्चे भी मुसीबत में हैं और उनके पैरेंट्स तुम्हें दोश दे रहे हैं हाँ माडम आप अपने कामों में उलचकर अपू को भूल गए थे वो इतनी जल्दबाजी करेगा सोचा नहीं था जल्दबाजी? उसने हमेशा तुम्हारा वेट किया बहुत से माबाब बच्चों के लिए बुक्स खरीदते हैं, साइकल खरीदते हैं, टीवी खरीदते हैं, कम्प्यूटर खरीदते हैं लेकिन बच्चों के दिल में क्या है ये नहीं समस्ते? ठीक है, जो होना था वो हो गया इंस्पेकर साब से बात करके मैंने इन्हें यहां भीजा था जी हां, मैडम नहीं भेजा है परिशान मत हो ये, अपु समझदार लड़का है, उसे कोई तकलीफ नहीं होगी सर, आप भी जंगल जाएंगे तो बेहतर होगा ठीक है मैडम अरे ये तो बहुत बड़ी परिशानी हो गई वो बच्चे इस फॉरेस्ट में कहां घूमरें, कहां सोएं हैं, मुझे क्या पता यार गुरु जी, अगर आपको पता नहीं तो दुनिया में किसी को पता नहीं होगा हाँ सर, सिंदे सर सही करे है तुम लोग तारीफ कर रहे हो, चने की जाड़ पे चड़ा रहे हो, मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है सर, आपसे बड़ा ओफिससर इस जिले में नहीं है सर हाँ सर अब इतनी तारीफ कर रहे हो, तो उन बच्चों को ढूड़ना आई पड़ेगा हाँ सर, प्रमोशन लेना चाहते हैं शाम को पाटी चाहिए सर शाम को मिल जाएगा खंबा ठीक सर अरे अपने सर, सर की तरह बिहेव नहीं करते, फ्रेंड की तरह बिहेव करते हैं अरे असी का फायदा मत उठा सारी सर अरे अरे रुको तुम लोग, सुनो तो सही हमारे लिए आये हो, कौन हो भाया तुम मैं इस जंगल के पास उस पार रहता हूँ सच में, हम हाथ ही देखने के लिए इस तरफ जा रहे हैं तुम लोगों का जाना ठीक नहीं है तुम लोगों को पुलिस जूण रही है जूण रहे है क्या? बच्चों को कहीं देखा ये पूछ रहे थे दिखाई देने पर बोलने को बोला है भाया भाया, हम हाथी देखने तक पुलिस वालों को मिलना नहीं चाहते मिलेंगे तो हमें लेकर जाएंगे ठीक है ठीक है, तुम्हारी इच्छा है तो चलो हातियों को उस तरफ जाकर देखो दिखाई देंगी, मैं किसी को नहीं बताऊंगा ठीक है एक और बात सुन लो इस जंगल में खतरनक जानवर घूमते हैं ठैक्स भाया ठीक है ना, समल के जाना जाए याँ आओ याड़ जल्दी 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 अप्पू, मेरे पैरों में दर्द हो रहा है थोड़ी देर के लिए रिलाक्स करके चले क्या हाँ यार मैं भी थक गया हूँ तुमारे तो पैरों में दर्द हो रहा है लेकिन मुझे तो नीन दा रही है यहाँ पास में सोने के लिए कोई safety place हो सकता है चलो ढूंदे हैं अप्पो की बात सही है फॉरेस्स में safety place कहा होगा safety place बोले तो कही टेबल जैसा है क्या चलो देखते हैं यार ठीक है चलो अरे अप्पो तेरे चड़ने से पहले ये दुनों गिर जाएंगे यार वैसे बहुत ठंड है हम ओडने के लिए कुछ भी नहीं लाए हम थोड़ी ना प्लान करके आए हैं अचानक आगए है रमेश हमारे बैग में स्वेटर है न वो निकाल कर पहनेंगे तो ठंड नहीं लगेगी अच्छा याद दिलाया थैंक्स यार आओ यार चलते हैं चलो अरे वो देखो वो प्लेस अच्छी है चलो वहां रिलाक्स करते हैं चलो जो प्लेस आओ इस्वाइब कर रिलाक्स करते हैं अरे जो करते हैं अरे दिलाक्स करते हैं नो उसे कुछ मत करो नो उसे कुछ मत करो नो मेरी हाथी को मत मारो नहीं प्लीज उसे मत मारो प्लीज मेरी हाथी को मत मारो प्लीज मेरे हाथी को मेरे हाथी को मार देंगे वो लोग मेरे हाथी को ले जा रहे हैं मुझे सपना आया था यार आपु प्रूक्टो प्लीस आपको, यापु आपु कौन हो तुम लोग? हम शहर से आये हैं इस जंगल को देखने आये हो? नहीं हाथी को देखने आये हैं हाथी को? तुम्हारे साथ कोई बड़े लोग नहीं आये है क्या? यह जंगल बहुत बढ़ा है रास्ता भूल गए तो मुसीबत हो जाएगी तुम भे तो छोटी हो ना तुम रास्ता नहीं बोलती, कहीं भी जाओ नहीं बोल सकती ऐसा क्या? संजीव भाईया ने मुझे सारे रास्ते दिखाए है संजीव भाईया कौन है? मेरे भाईया है हातो तेरे भाईया पुरा जंगल जानता है क्या? हाती कहां मिलेगा पता है? पता है? हातों तुम हमें अपने भहिया के पास ले चलो न? ओ, जरूर ले जाओंगी चलो मेरे साथ कुछ नहीं संजीव हम घर में बिना बताए हाती देखने आये हैं लेकिन हमें तो दिखाए नहीं दिया अच्छा हाती देखना है वो यहां नहीं आते आज एक हाती आया था न? वो तो बेकाबू होकर चिलाते हुए रास्ता भटे कर यहां गई थी नहीं तो वो उस उत्तर दिशा में एक तालाब के पास मिलते हैं शेर होते हैं, बबबर शेर होते हैं बाप्रे, बबबर शेर होते हैं लकडबग्य भी होते हैं, घर चले जाओ अरे क्या हुआ, तुम क्या सोच रहे हो तुम हाती देखना चाहते हो उस उत्तर दिशा में जाओ, बहुत सारी हत्निया मिलेंगी अगर कोई परिशानी हुई, तो मुझे बुला लेना मैं आकर बचा लूँगा तुम्हें कैसे बुलाना होगा संजी भाईया समझ गए ना, ऐसे पुकारोगे तो मैं आ जाओंगा हाँ तो एक बार पुकारो हाँ ठीक है ठीक है, इस छोटी को अपने पास ही रखता हूँ तुम लोग जाकर देख कर आओ ठीक है संजी भाईया मली हाँ भाईया, क्या है भाईया इस लड़की को हमारी कुटिया में लेकर चलो ठीक है सुनो, सुनो, रुख जाओ, रुख जाओ तुम लोग सुनो क्या बात है संजी भाईया कोई परिशानी आए तो ये इस्तमाल करना इसका उप्योग कैसे करते हैं इसका ऐसे कंकर डाल के इसमें रखकर निशाना लगा के मारना होता है ठीक है, मुझे एक बार उप्योग करने दो अब जाकर तुम लोग देखकर आओ एक है बाईया लोग पाल लोह लोह हुआ एजा लोहा हुआ हो लोहा हैं का लोहा है कि अटला है कि जुए अडरिए recognize कि अटला है कि तुए भाले लोहा है। और कितने दोर चलना होगा तालाब आना बाकी है वो कहां आएगा हमें जाना होगा क्या है ये किसी पेड के डाली है सफेद क्यूं है नहीं यार ये हाथी के दात है यहां कैसे आ गए हमारे दात जैसे टूट जाते है न वैसे ही टूटा होगा मजाक मत कर यार मतलब यहीं कहीं हाथीयों का इलाका जरूर होगा जंगल में हाथी को मार कर उनके दातों को बेचत है तो क्या सच में हाथी की चान खत्रे में है बाप्रे मुझे डर लग रहा है तुम्हें डरने की जरूरत नहीं मैं हूँ न कौन हो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो हम यह जंगल देखने आए थे यहां यह दाद पड़ा हुआ था तो उठाव कर देख रहा था अरे अरे यह हाथी के मुझे गिरा है अगर हाथी मिलेगा तो चिपका दूंगा आप लोग जाए और दुबारा इस तरफ मत आना तुम ल जाके जू में देखने ना हाथी चलो जाए ऐसे अरे इसके ओपर मुझे शाक हो रहा है चलो इसको फॉलो करते हैं क्यों रहा है उन बच्चों को असानी से छोड़ करायों देखो हमारे बेवकुफ लोगों क्या किया है लोडिंग करने कर डाइम हाथी कदाँ छोड़ दिया कहने के लिए हो वह चोटे बच्चे थे इसलिए चोटे हो है या कोई बड़ा हो हमारा राभ जान लेने के बाद कोई भी जिन्दा नहीं बचना चाहिए तेट्स आल मेरे बात को दिमाग में बठालो खतम कर दूँगा बॉस रहा है है वह बच्चे कहीं दिखाये दिया क्या नहीं भाई तुझे नहीं भाई वो जहां भी मिले खाथम कर दो हां तिक हां तुवा ज़ाओ तुवाँ जाओ हुआ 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 है कर दो कर दो कि अधा हुआ हुआ है लगता है बोलो खत्रे में है हुआ हुआ लगता है वो लो खत्रे में है कुपक चलो जरूग लें भागो भागो जल्दी जल्दी भागो यासे अज बच्चों के लिए एस्पी साब पूरी फोस लेकर करके आये हैं तुम यहां से जल्दी भाग जाओ तुम्हें भागने की जरूरत नहीं है सरकार से तनखौ लेता है और सरकार कोई दोखा देता है स्मगलर गुंडों से मिलके धंदा करता है जी हां अंकल यह लोग स्मागलिंग करते हैं और तो महसूम जानवरों के जान लेते हैं दो दो भॉरी माइब आए टेक क्यार आफ राठोर यह साब अरेस्ट देम ओके साब जालो रमान गम विद में ले आओ इनको तुम तो बहुत हिम्मत वाले हो अप्पू कम आण किरन जी हमारे अप्पू को साहसी बालक की डिमें राष्टर पती आववर्ड मिला है बता है जी हां टीचर बहुतसे फोन गॉल्स आ आपू तुम्हें राश्ट्रपती आवार्ड मिलने से मुझे बहुत खुशी हो रही है लेकिन मुझे खुशी नहीं हो रही है मम्मी क्यों क्या हुआ बेटा मैं जंगल जाके भी हाथी को बिना देखे ही आ गया अभी तक तुम इस हाथी को नहीं भूल पाए कैसे बोल सकता ह इसलिए तुम्हें यह बाहर बूला रहा है मेरा फ्रेंड कौन है चाकर देखो पता चल जाएगा है मम्मी डैडी मेरा हाथी आ गया हुआ हुआ earned पे पेंखिए है, हाँ पेंखिए है झाल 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 झाल